हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है road not taken, जो एक पोएम है जिसका समरी हम लोग लाइन बाय लाइन हिंदी में समझेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। road not taken इस पोएम के लेखक हैं Robert Frost, जिनका जन्म 26 मार्च 1874 ईस्वी में यूनाइटेड स्टेट में हुआ था और उनकी मृत्यु 29 जनवरी उन्नीस ईस्वी में यूनाइटेड स्टेट में हुआ था। और ये जो पोएम है इसको पब्लिश करवाया गया था 1916 में और इसका जो सेटिंग रखा गया था इस पोएम का वो है येलो वुड। इसका मतलब है कि एक जंगल है जहाँ पर वहाँ के पेड़ पौधे की जो पत्तियाँ हैं वह पूरी तरीके से पीली पीली होकर ज़मीन पे गिर चुकी है, झड़ चुकी है। और इस पोएम का थीम है चॉइस एंड सर्टेनिटी। तो चलिए पोएम को स्टार्ट करते हैं। इस पोएम में महत्वपूर्ण रूप से इस चीज़ को बताया गया है कि हमारे जीवन में बहुत सारे चॉइस या ऑप्शन रहते हैं, परंतु उनमें से एक को ही चुनना होता है जो निश्चित होता है और चुनने के बाद हमें फिर से प्रारंभ में आने का अवसर नहीं मिलता है। इसलिए इसमें कवि यह बताना चाहते हैं कि जो कोई भी रास्ता हम लोग शुरू में चुनते हैं, पसंद करते हैं, उसे बहुत ही सोच समझ कर चुनना चाहिए ताकि बाद में हमें उस पर पछताना ना पड़े। तो चलिए पोएम को हम लोग लाइन बाय लाइन समझते हैं। फर्स्ट लाइन है, two roads divi two roads diverged in a yellow wood. कवि यहाँ पर जंगल के बीच में है और वह एक ऐसे मोड़ पर पहुँच जाते हैं जहाँ पर एक रास्ता है जो दो हिस्सों में बट रहा है। कवि कहते हैं कि ये जो जंगल है, येलो वुड का मतलब यहाँ पर होता है जंगल है जिस जहाँ पर वहाँ के पेड़ पौधों की जो पत्तियाँ हैं वह पूरी तरीके से पीले पीले हो गए हैं और कुछ ज़मीन पर झड़ भी गए हैं। और डाइवर्ज का मतलब होता है बंटना। तो कवि ऐसे स्थान पर पहुँच गए हैं जंगल के बीचों बीच जहाँ पर एक रास्ता दो हिस्सों में बंटता है। And sorry I could not travel both. Travel means होता है गुजरना, पार करना, चलना। तो कवि कहते हैं कि चूंकि मैं एक ही यात्री हूँ तो मैं दो रास्ते पर कैसे चल सकता हूँ। And be one traveller long I stood. Traveller means होता है यात्री। चूंकि मैं एक यात्री हूँ इसलिए वो कंफ्यूज में पड़ जाता है कि मैं दोनों रास्ते में से कौन सा रास्ता को चुनूं, और वह वहाँ पर लॉन्ग I stood, लंबे समय तक वो वहाँ पर खड़ा हो जाता है। कवि खड़े हो जाते हैं वहाँ पर। एंड लुक्ड डाउन, और गौर से देखते हैं, one as far as I could, और वह गौर से वहाँ पर लंबे समय तक बैठ के दोनों रास्तों को देखते हैं कि जितना दूर तक हो सके उतना दूर तक वो देखते हैं।
To where it bent in the undergrowth. अब वो देखते हैं कि दोनों जो रास्ते हैं उसमें से कोई भी रास्ता हो जो आगे जाकर मुड़ रहा हो, इस तरीके से उन्हें कहीं पर भी थोड़ा बहुत भी दिखाई नहीं देता है। अब नेक्स्ट लाइन है, then took the others as just as fair and having perhaps the better claim. अब कवि जो है बैठे बैठे गौर करते हैं कि यहाँ पे दो रास्ते हैं, किसी एक पे जाऊंगा तो एक छूट जाएगा, किसी दूसरे पे जाऊंगा तो पहला छूट जाएगा। इसलिए वो सोचते हैं कि क्यों ना मैं इसमें से दूसरे रास्ता को ही चुनूं, क्योंकि हमारा स्वभाव होता है कि सबसे पहला चीज़ को ही हम लोग पसंद करते हैं। तो वो कहते हैं कि सभी लोग पहले पे चले गए होंगे शायद, तो क्यों ना मैं दूसरे को पसंद करूं, शायद इसमें कुछ अच्छा हो जाए। Because it was grassy and wanted where, क्योंकि दूसरा जो रास्ता है वो थोड़ा झाड़ी है, उसमें घास फूस उगे हुए हैं, और जो पहला रास्ता था वो थोड़ा डेजर्टेड था, मतलब वो वहाँ के उस रास्ते के जो घास फूस थे वो थोड़ा मर चुके थे, सूखे सूखे लग रहे थे। तो कवि यहाँ पर अंदाज़ा लगाते हैं कि अगर यदि दूसरे रास्ते से भी कोई आदमी गया होता तो इधर के भी जो घास फूस है वो कुचले गए होते और वो भी दब गए होते, थोड़े मुरझाए होते, लेकिन इधर का जो घास फूस है वो बिल्कुल ही ताज़ा है, और जबकि पहले रास्ते का जो घास फूस है वो पूरा पूरी लगभग लगभग डेजर्टेड होने चला, सूखा सूखा हो गया है। इससे पता चलता है कि बाकी के जो यात्री थे वे पहले रास्ते से गए हैं, और इसलिए मैं चाहता हूँ या फिर मैं ऐसा सोचता हूँ कि मैं दूसरे रास्ते से जाऊँगा। Though as for that the passing there, और वो सोचते हैं कि मैं इसी से दूसरे रास्ते से जाऊंगा। Had worn them really about the same, और ये जो चीज़ है ये वास्तव में दोनों बराबर नहीं हो सकता, जो मेरा सोच है वो बिल्कुल सेम नहीं हो सकता। वो लोग कुछ और सोच के पहले रास्ते पे गए होंगे, मैं कुछ और सोचकर दूसरे रास्ते पे जाऊंगा। सब अपने अपने अनुसार से यहाँ पर चॉइस करने का ऑप्शन मिल जाता है दोनों रास्ते का। And both the morning equal lay in leaves no step had trodden black. अब यहाँ पर जो कवि फिर कहते हैं कि चूंकि सुबह का मौसम है और सुबह का मौसम है तो अगर यदि कोई भी व्यक्ति मुझसे पहले यहाँ पर आया होता और अगर यदि दूसरे नंबर के रास्ते पे चला होता, दूसरा रास्ते पे, तो जो घास है उस पर उस व्यक्ति के पैरों के निशान होते, चूँकि पत्तियां या फिर जो सूखी सूखी पत्तियां थे तो वहाँ पे पैर रखता तो कोई साइड हो जाता, अलग हो जाता, थोड़ा थोड़ा स्टेप का चिन्ह बनता, लेकिन ऐसा उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था। इसलिए वह सोचते हैं कि शायद मैं ही पहला यात्री हूँ जो इस रास्ते से जाऊंगा। Oh I kept the first for another day.
और मैं आशा करता हूँ कि ये जो जगह है, मतलब इस जो जगह पर आज मैं पहली बार आया हूँ, शायद आऊँ या ना आऊँ, ठीक है, इसलिए मैं इसे ही चुनता हूँ। Yet knowing how many leads on to way, I doubt it if I should ever come back. और वह कहते हैं कि मैं इसे चुन तो लूँगा, मैं इसे जानता नहीं हूँ, फिर भी मैं इसे इस रास्ते को चुन तो लूँगा, लेकिन मुझे संदेह है इस बात से कि आने वाले फ्यूचर में मैं इस रास्ते पर कभी आ पाऊँगा कि नहीं पाऊँगा, इसका कोई गारंटी नहीं है। नेक्स्ट लाइन है, I shall be telling this with a sigh somewhere ages and ages. अब कभी यहाँ पे कहते हैं जब मेरा उम्र हो जाएगा, मतलब मैं ज़्यादा उम्र का हो जाऊँगा, तो मैं अप, अपने आप में यह आहें भरूंगा और याद करूंगा या फिर बोलूंगा इस रास्ते के बारे में। अगर यदि मुझसे इस रास्ते में जाने में किसी भी प्रकार की भूल होगी, गलती होगी, अच्छा हो या बुरा हो, कुछ भी हो, दोनों चीज़ों को मैं आहें भरते हुए आने वाले भविष्य में सोचूंगा कि मेरे जीवन में एक ऐसा वक्त आया था जब मुझे दो रास्तों में से एक रास्ते को चुनने का मौका मिला था और मैंने उसे उस वक्त मैंने दूसरा रास्ता पसंद किया था। Two roads diverged in a wood and I I took one less travelled by. फिर यहाँ पे वही चीज़ को बोल रहे हैं कवि कि जंगल में मुझे एक रास्ते मिले थे जो दो हिस्सों में बट रहे थे और मैंने दूसरा वाला हिस्सा पसंद किया था जहाँ पर कम लोग चले थे, मतलब लोग ना के बराबर चले थे क्योंकि वहाँ पर घास फूस उगे हुए थे, इस वजह से वे अंदाज़ा लगाते हैं कभी कि यहाँ पर कम लोग चले होंगे। And that has made all the difference. और ये जो चुनाव है मेरा, दूसरे रास्ते के चुनाव, यही चुनाव मुझे औरों से अलग करता है क्योंकि बाकी लोग जो थे वे लोग पहले रास्ते को चुने और उसमें चले गए, जबकि मैं दूसरे रास्ते को चुनता हूँ। शायद ये मेरे जीवन के लिए ये अच्छा हो बुरा हो, लेकिन मैं दूसरे को ही अपने विचार से चुनता हूँ। इस प्रकार से जो ये पोएम है वो समाप्त हो जाता है। अगर यदि आपको ये पोएम समझ में आ गई है तो कृपया वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं अगली वीडियो।